हेलो दोस्तों, Saabu ki kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए आज हम बनाएँगे आलू प्याज का बड़ा ही टेस्टी सा नाश्ता। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने दो बड़े आलू ले लिए हैं, दो मीडियम साइज़ प्याज लिए हैं जो कि हमने छील ली, छील चुके हैं। अब ये वाले ब्लेड से हमें कद, ये कद्दूकस करना है। हमें लौकी वाले से कद्दूकस नहीं करना है, जिससे कि हम लौकी कद्दूकस करते हैं उस वाले ब्लेड से नहीं करना है। इसी गोल वाले ब्लेड से हमें ये कसना है। थोड़ा सावधानी से कसिएगा क्योंकि आलू या प्याज हाथ में से फिसल जाती हैं कभी-कभी। देखिए इस तरीके से आपको कस लेना है। अब हम देखिए कितना अच्छे से कस चुका है ये। अब हम प्याज को भी इसी में कस लेंगे। देखिए सावधानी पूर्वक करना है आपको ताकि ये अच्छे से कस जाए और आपके लगे भी ना। ठीक, यहाँ पर हमने थोड़ी सी लाल मिर्च ली है इसमें और नमक स्वाद अनुसार, और इसको अच्छे तरह से मिला लेंगे हम। और इसको ज़्यादा देर नहीं रखना है क्योंकि आलू काला पड़ जाता है तो इसका कलर अच्छा नहीं लगता है। अगर इसमें थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा हो जाए आलू प्याज का तो उसे थोड़ा साइड से निकाल देना है और ज़्यादा सूखा भी नहीं करना है। इसी तरीके का आपको ये तैयार करना है। देखिए बड़ा ही टेस्टी सा लगता है ये आलू प्याज का नाश्ता। चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने तवा ले लिया है नॉन स्टिक वाला। तवे पर एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है, गैस को ऑन कर लिया है। अब इसको हम एक ब्रश की सहायता से तवे पर तेल को फैला लेंगे। अच्छी तरह से चारों तरफ तवे पर लगा लीजिएगा इसको ताकि ये अच्छी तरह से फैल जाए और हमारा जो बैटर है वो चिपके ना। वैसे भी नहीं चिपकेगा क्योंकि हमने यहाँ नॉन स्टिक तवा यूज़ किया है, क्योंकि लोहे के तवे में क्या है ये थोड़ा चिपक जाता है कभी-कभी। और बैटर को बिल्कुल बीचों बीच डालना है और हल्के हाथ से इसको हमें चारों तरफ से फैला लेना है, जैसे कि मैं फैला रही हूँ। अगर आपको लगे कहीं मोटा कहीं पतला है तो उसे आप एक पौने या पलटे की सहायता से धीरे-धीरे ऐसे ही कर लेना है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है और अच्छे से फैल गया है तवे पर। अब हम इसमें ब्रश की सहायता से थोड़ा सा ऑयल ऊपर से लगा लेंगे ताकि दूसरी तरफ से अच्छी तरह सिक जाए। आप चाहे तो चम्मच से भी डायरेक्टली डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ इसे एक प्लेट की सहायता से पलट लिया है ताकि ये टूटे ना। मैं आपको प्लेट को उगाड़ कर दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका, बहुत ही अच्छा सिक गया है क्रंची सा। हमने इसे दोनों तरफ से कम से कम चार से पाँच मिनट तक सेका है। देखिए मैं आपको दूसरी तरफ से भी इसे थोड़ा सा उठाकर दिखाती हूँ। दोनों साइड से सिक चुका है। अब हम इसे डायरेक्टली प्लेट में डालेंगे। तो चलिए प्लेट में हम इसको डालते हैं। गैस को बंद कर देंगे।
प्लेट ले ली हमने। अब देखिए तवे से डायरेक्ट ही हम इसको प्लेट में डालेंगे। वैसे तो ये एक कोरियन डिश है, इसको gamja-jeon भी कहते हैं। अब इसे पौना या पलटा या फिर चाकू की मदद से आप इसको चार भागों में बांट लीजिएगा। ऐसे ही धीरे धीरे कट कर लेना है। चार पीस तैयार हो चुके हैं। अब हम इनको साइड से लगा लेंगे थोड़ा अच्छे तरीके से। यहाँ पे हमने मेयोनी ली है, सॉस ली है। आप चाहे तो हरी चटनी के साथ भी इसको खा सकते हैं और ये बड़ा ही अच्छा लगता है खाने में भी और बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिएगा एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। धन्यवाद।